हाव रूफिक्स वान प्लास नौट टू किप्स शाटिंग डाउन प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकराज यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के डिवाइस में यह सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर आपका मोबाइल जो ही दोस्तों बार बार जो है शाट हो रहा है तो उसके पीछे क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं क्या सॉलूशन आपको करना होगा कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्फ होगा यह मैं आपको इस वीडियो बे बताने वाला हो तो वीडियो को आपको पूरा देखना है जो भी solution होगा step by step आपको जिस तरीके से मैं बताने वाला हो उसी तरीके से आपको भी follow करना है and आपका problem solve हो जाएगा. वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है make sure channel को subscribe करे, bell icon को click करे, अगर आप online पैसा कामाना चाते हैं तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा. किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं. तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं. तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है? आपको दोस्तों यहाँ पर अपना mobile को एक दफार restart कर देना है. रिश्टार्ट करने के बाद दोस्तों सेटिंग पर जाएए. सेटिंग पर जाने के बाद utilities को open कीजिए. और आपका जो problem है यह हो सकते है. schedule power on off. अगर आपने यह सेट कर दिया है तो इसको बन करना होगा. ठीक है? उसके बाद आपका problem उई पर fix हो जाएगा. अगर यह problem था तो दोस्तों problem solved. अगर यह problem नहीं था, कुछ और ही problem है तो आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए? आपके storage applications चेक करना है. सबसे पहले unwanted applications को delete करें. मोबाइल पर कुई भी unwanted apps है, जैसे कि unwanted या फिर unknown यहाँ पर applications. ठीक है, मानले यह unknown website से download क्या हुआ applications है. तो उनको भी आप दोस्तों यहाँ पर delete करें. उसके बाद आपका storage चेक किजिए. अगर storage दोस्तों आपका full हुआ है, तो आपको अपना storage यहाँ पे clean करना होगा, free up करना होगा. ठीक है? इस storage को free up कर लिजिए. free up करने के बाद दोस्तों आप check करके देखे, solve हो जाएगा problem. क्योंकि अगर mobile पे जादा से ज़्यादा application run करते हैं, या फिर mobile पे जादा से ज़्यादा application use हो रहा है, mobile को overuse किये जा रहा है, तो दोस्तों यह problem होते है. ठीक है? तो आपको careful होना परेगा इस situation पे. और दोस्तो यहाँ पे जो भी मैंने आपको solutions बताया है, अभी उन सब को follow करें. ठीक है? mobile को overuse कर रहा है, तो मत कीजे, high gaming कर रहा है, तो वो भी दोस्तों आपको छोड़ना होगा, क्योंकि दोस्तों उससे आपको यह problem हो सकते हैं, charging करते हैं गेम नहीं खेलना है, mobile को use नहीं करना है, तो इन सब से दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा, ठीक है? अगर solve हो जाते हैं तो ठीक है, अगर अभी भी दोस्तों आपको problem हो रहा है, तो आपको यहाँ पे mobile को safe mode पे reboot करना है, उसके लिए power button को press and hold करना है, power of के button को 2 second click करके रखना है और okay कर दिना है, उसके बाद safe mode पे reboot हो अगर problem solve हो जाता है, तो ठीक है, अगर आपको अभी भी problem आ रहा है, तो दोस्तों जाए मोबाइल के setting पर, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे system पर जाना है, और system update कर देना है, जैसे ही दोस्तों आपका software update होगा, software update होती है, आपका problem solve हो जाएगा, by any chance इस से भी दोस्त problem solve नहीं होते, तो आपको जाना होगा reset option पे, reset option पे जाके दोस्तों mobile को factory data reset कर देना होगा, erase all data पे क्लिक करें, और mobile के सारे data को erase कर दे, उसके बाद आपका problem definitely solved, तो इस तरीके से आप अपने one plus के device में keeps shutting down problem solve कर सकते, उमीद करते दोस्तों आपको यह video पसने होगा, आज के ल थाद कर दोस्तों